हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों BA 2nd year में Political science के अंतर्गत जो हमारा सेशन चल रहा था पाश्चात्य राजनीतिक विचारों पर, जिसमें हमने फर्स्ट सेशन में बात की थी प्लेटो के न्याय सिद्धांत पर, ठीक है ना। और आज का जो सेशन होगा हमारा वो होगा प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत पर। तो इस प्रकार से दोस्तों प्लेटो के कुछ चार पांच सिद्धांत है जिन पर हमें वन बाय वन करके डिस्कस करना है। तो ये सेकेंड सिद्धांत शिक्षा सिद्धांत, ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों सेशन को कंप्लीट कंप्लीट अगर आप देखना स्टार्ट कर रहे हैं और आपको अगर गहन अध्ययन करना है तो प्लीज सेशन को एक बार कंप्लीट जरूर देखें, ठीक है ना। और पीडीएफ वगैरह सब आपको जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की, अपने शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी नए स्टूडेंट है उनके लिए अगर कोई भी स्टूडेंट किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं, जैसे कि यूपीएससी, स्टेट पीसीएस या कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो आपकी, तो उन सबसे संबंधित दोस्तों डाटा प्रोवाइड करने के लिए, आपको लेक्चर देने के लिए ही दोस्तों यहाँ पर एक नया प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर बना दिया गया है प्रज्ञान हिंदी के नाम से, उसे ज्वाइन करेंगे तो वहां पर आपको सभी आवश्यक सामग्री आपके एग्जाम से रिलेटेड आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगी। क्लियर है? तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं आज की यूनिट, जो हमारी सेकेंड यूनिट है, माफ करना फर्स्ट यूनिट। फर्स्ट यूनिट में यूनानी राजनीतिक विचारकों पर, यूनान के जो राजनीतिक विद्वान हैं उन पर हम जो है डिस्कस कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहले विद्वान अभी प्लेटो ही साहब हैं। प्लेटो साहब पर ही चार से पांच, दो तीन चार सेशन और आने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के चार से पांच सेशन, पांच या छह सेशन लगभग होने वाले हैं प्लेटो में, और इसी प्रकार से तीन या चार सेशन अरस्तु पर होंगे। तो इस प्रकार हम फर्स्ट यूनिट को कंप्लीट कर लेंगे प्लेटो और अरस्तु को लेकर के, ठीक है ना। तो प्लेटो के, प्लेटो वाले सेशन को कंटिन्यू करते हुए जो हमारा आज का टॉपिक है शिक्षा सिद्धांत वाला, उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे शिक्षा सिद्धांत की व्याख्या की, ठीक है। ये जो फॉर्मेट आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूं, ये फॉर्मेट पूरा आपके एग्जाम से रिलेटेड होता है। आपको एग्जाम में किस प्रकार से कॉपी लिखनी है, आंसर राइटिंग करनी है, वो सारी टेक्निक मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। कहने का अर्थ ये है कि जिस फॉर्मेट में मैं आपको ये नोट्स प्रोवाइड करता हूँ या लेक्चर देता हूँ, वही फॉर्मेट आपको आंसर राइटिंग में लिखना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप अपने माइंड में, अपने मस्तिष्क में एक फ्रेमवर्क तैयार कर लीजिए कि आपको आज का सेशन पढ़ना किन किन बिंदुओं के माध्यम से है। सबसे पहले हम व्याख्या पर डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम दोस्तों शिक्षा व्यवस्था के उद्देश्य देखेंगे। यहाँ पर सिर्फ प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था की बात हो रही है, है ना। तो प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के उद्देश्य, उसके बाद प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था की योजना को देखेंगे कि क्या योजना रही है उनकी, उसके बाद उनकी विशेषताओं को, तत्पश्चात हम उनकी आलोचना और लास्ट में दोस्तों हम निष्कर्ष पर फोकस करेंगे। तो इस प्रकार से इन छह बिंदुओं के माध्यम से आपका सेशन आज का कंप्लीट होने वाला है।
क्लियर? चलिए तो शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। सबसे पहले व्याख्या पर बात करेंगे, व्याख्या पर बात करेंगे। दोस्तों प्लेटो एक ऐसे दार्शनिक थे, या कहें कि प्लेटो एक ऐसे राजनीतिज्ञ थे अपने समय के, जिन्होंने पहली बार ऐसी कोई शिक्षा व्यवस्था समाज के सामने प्रस्तुत की, राज्य के सामने प्रस्तुत की। ठीक है, कुछ पाश्चात्य देशों में कुछ देश ऐसे हैं जो आज भी उनकी इस शिक्षा व्यवस्था को फॉलो करते हैं। जी हाँ, वर्तमान में भी कुछ देश ऐसे हैं जो इस शिक्षा व्यवस्था को फॉलो करते हैं और कुछ पहले करते थे और अब वो परिवर्तन कर चुके हैं आधुनिक समय की डिमांड के अनुसार। ठीक है ना। तो शिक्षा व्यवस्था की जब बात होती है तो प्लेटो का नाम सबसे पहले आता है दोस्तों। यहाँ पर प्लेटो का नाम सबसे पहले आता है। प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत या कहें कि प्लेटो का उद्देश्य जो है, उद्देश्य शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति का विकास करना रहा है। क्या है? प्लेटो का उद्देश्य शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति का विकास करना रहा है और जो प्लेटो का उद्देश्य था, वर्तमान उद्देश्य भी शिक्षा का वही है, व्यक्ति का पूर्णतः विकास होना, विकास करना। प्लेटो को शिक्षा की एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया समझता है। प्लेटो के अनुसार जो शिक्षा है वो एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा समाज में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति समाज के प्रति अपना कर्तव्य पालन, अपना कर्तव्य पालन करना सीखता है। कोई भी व्यक्ति समाज में रहने वाला समाज के अंदर रहते हुए समाज के प्रति जो उसके कर्तव्य बनते हैं उनका निर्वहन करना सीखता है शिक्षा के द्वारा ही। और ये हकीकत भी है कि शिक्षा से ही व्यक्ति में पोलाइटनेस आती है, है ना। तो कर्तव्य का पालन करना सीखते हैं, कर्तव्य का पालन करना सीखते हैं। राज्यों के पतन, अब देखिए यहाँ पर उन्होंने एक बात बड़े ही एक प्रभावपूर्ण तरीके से कही है कि राज्यों का जो दुर्दशा होती है, राज्यों का जो पतन होता है, उसका एक कोई विशेष कारण जो होता है वो कारण होता है दार्शनिक। कौन? शासक। शासक को यहाँ दार्शनिक बोला जा रहा है। तो जो शासक होते हैं वो प्रमुख कारण होते हैं किसी भी राज्य के पतन का। कारण ये है कि शासक अगर अज्ञानी होगा, उसमें ज्ञान की कमी होगी, तो उस राज्य का पतन अवश्यंभावी हो जाता है और समय से पहले ही उस राज्य का पतन हो जाता है। तो इसके लिए ही यहाँ प्लेटो ने प्लेटो ने शासकों के लिए ही शासकों के लिए भी उनके विवेकशील बनने के लिए शिक्षा व्यवस्था की योजना बनाई है। अब जरा यहां पर एक चीज विशेष फोकस करना दोस्तों, प्लेटो ने जिस शिक्षा व्यवस्था को यहां पर आ, सामने रखा है वो शिक्षा व्यवस्था सिर्फ नागरिकों के लिए ही नहीं है बल्कि सैनिकों के लिए भी है, उसके अलावा दार्शनिक अर्थात शासकों के लिए भी है। और विशेष जो उनका फोकस रहा है प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था का, वो फोकस रहा है दोस्तों दार्शनिक अर्थात शासक, कि शासकों को विवेकशील बनाया जाए, ज्ञानी बनाया जाए, जिससे राज्य का पतन ना हो और राज्य में रहने वाली जनता को न्याय की प्राप्ति भी हो सके।
ठीक है ना। तो इसके साथ ही दोस्तों, इसके साथ ही नागरिक, उन्होंने, उनका कहना है कि अगर नागरिक शिक्षित होंगे, नागरिक अगर शिक्षित होंगे तो उन्हें किसी शासन व्यवस्था की आवश्यकता नहीं पड़ेगी अपनी समस्याओं को सुलझाने के लिए, बल्कि कुछ समस्याओं को वो स्वयं भी सुलझा सकेंगे। इसके अलावा प्लेटो के अनुसार, प्लेटो ने एक बहुत ही अच्छी बात कही थी जो वर्तमान में भी लागू होती। उनका कहना था कि शिक्षा मानसिक रोग, मानसिक रोग का मानसिक उपचार है। लास्ट वाले पॉइंट पे देखिए, शिक्षा जो है मानसिक रोग का, मानसिक रोग का मानसिक उपचार है। मानसिक रोग का मानसिक उपचार क्यों कहा इन्होंने? क्योंकि मस्तिष्क का डेवलपमेंट पूरी तरह से शिक्षा पर ही निर्भर होता है। क्लियर है? तो इस प्रकार से दोस्तों हमारी ये एक इंट्रो, प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था का एक इंट्रो कंप्लीट होता है, एक व्याख्या कंप्लीट होती है। जैसा कि एज it is आपको एग्जाम में भी इसी प्रकार से पॉइंट बना करके और व्याख्या के रूप में आपको ये सब डाटा लिखना है, जिससे एग्जामिनर कॉपी चेक करते ही और आपकी व्याख्या को देखते ही खुश हो जाए। क्लियर है? चलिए अब हम अहम शिक्षा व्यवस्था पर आते हैं। अब हम बात करेंगे प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के उद्देश्यों की। तीन उद्देश्य यहां पर बताए गए हैं, उनमें से पहला उद्देश्य है दार्शनिक उद्देश्य। क्या है दोस्तों? दार्शनिक उद्देश्य। अगर हम दार्शनिक उद्देश्य की बात करें, दार्शनिक उद्देश्य की अगर बात करें तो दार्शनिक दृष्टि से शिक्षा का उद्देश्य सत्य की प्राप्ति करना होता है। क्या होता है? सत्य की प्राप्ति करना। दार्शनिक दृष्टि से शिक्षा का उद्देश्य, ये सब प्लेटो की शिक्षा के अनुसार चल रहा है, है ना। कोई आधुनिक दृष्टिकोण से देखने का प्रयास ना करे, ये सब परंपरागत चल रहा है। परंपरागत दृष्टिकोण से, अर्थात कि प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के अनुसार सारे ये सब बातें, आज ही जितनी बातें होने वाली है सब प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत ही होगी। क्लियर है ना? तो चलिए दार्शनिक उद्देश्य की अगर बात करें कि प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था के दार्शनिक उद्देश्य क्या थे, तो वो दार्शनिक उद्देश्य था सत्य की खोज करना या सत्य की प्राप्ति करना। और इस सत्य की प्राप्ति करने को प्लेटो ने व्यक्ति का एक विशेष गुण बता, बताया है। क्या बताया है? गुण बताया है उस सत्य की प्राप्ति को। इसके बाद में सेकंड की बात करें, दूसरा अगर कोई उद्देश्य है तो वो है दोस्तों व्यवहारिक उद्देश्य। व्यवहारिक उद्देश्य किसके लिए होता है कि जो नागरिक या सैनिक या दार्शनिक, प्लेटो की जो शिक्षा व्यवस्था है वो नागरिकों के लिए भी है, सैनिकों के लिए भी है और दार्शनिक अर्थात शासकों के लिए भी है। तो यहां पर प्लेटो का मानना यह है कि व्यवहारिक उद्देश्य शिक्षा का जो है वो यह है कि यहां पर सैनिक और सैनिक और शासकों को व्यवहारिकता प्रदान की जाए, व्यवहारिकता प्रदान की जाए, या कहें कि सैनिक और दार्शनिकों के अंदर जो गुण छुपा हुआ है उस गुण को इतना विकसित कर दिया जाए, इतना विकसित कर दिया जाए कि वो अपना कार्य फिर उचित ढंग से करने लगे।
क्लियर हो पा रहा है? प्लेटो के अनुसार शिक्षा का व्यवहारिक जो उद्देश्य है वो है दार्शनिक और सैनिकों को इस प्रकार से प्रशिक्षित करना कि उनकी आत्मा में निहित गुणों का पूरी तरह से विकास हो सके, वे अपने कार्यों का पूर्णता के साथ कर सके, अपने कार्यों को पूर्णता के साथ कर सके। क्लियर है? तीसरा उद्देश्य है दोस्तों यहां पर सामाजिक उद्देश्य। सामाजिक उद्देश्य के अंतर्गत, सामाजिक उद्देश्य के अंतर्गत नागरिकों को या समाज के जो सदस्य है उनको सजग और कर्तव्य बोध बनाना है। सजग रहे, सजग रहे और सजग रहने के साथ ही साथ में उनके जो कर्तव्य है उनका एक पूरी ईमानदारी के साथ निर्वहन करे, पूरी इच्छा से निर्वहन करे। ये प्रमुख उद्देश्य बताए गए हैं प्लेटो की शिक्षा। ठीक है, तो प्लेटो की शिक्षा के ये तीन प्रमुख उद्देश्य, दार्शनिक उद्देश्य है, व्यवहारिक उद्देश्य और सामाजिक उद्देश्य। क्लियर है? ये तीन पॉइंटों का के माध्यम से आप अपने उद्देश्यों वाले पार्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे आज के पूरे टॉपिक की सबसे इंपॉर्टेंट कहानी पर। आपको ये कहानी अभी देख, अभी तक जो आपने देखा है वो सिर्फ एक इंट्रो था, व्याख्या और उद्देश्य, जिससे आप थोड़ा थोड़ा प्लेटो की शिक्षा के आसपास अब घूमने लगे हैं। अब प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था को अब वास्तविक रूप से समझने का समय आ चुका है। ध्यान से सुनिएगा, नोट डाउन आप बाद में भी कर सकते हैं। मैं हर क्लास में, हर लेक्चर में बोलता हूं आप लोगों को, आप हमेशा कमेंट करते हैं कि सर पढ़ाते वक्त साइड में हो जाया करें। दोस्तों यार मुझे साइड में होने में कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है ना, देख वैसे तो मैं जो स्लाइड बनाता हूँ थोड़ा उस साइड किसका के ही बनवाता हूँ ताकि साइड का डाटा पीछे छुपे ना, परंतु लेकिन होता क्या है कि पढ़ाते वक्त जब साइड में होना होता है ना तो एकदम दिमाग में आता है और एक जो लिंक रहती है पढ़ाने की वो टूट जाती है, तो वो लिंक टूटने के बाद में फिर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है, है ना। तो मेरा कहने का अर्थ ये है कि यार आप सिर्फ देखिए लेक्चर में आपका काम सिर्फ ध्यान से सुनना होता है, ध्यान से सुनिए उसको। अगर एक बार ये आपके मस्तिष्क में प्रवेश कर गया, जो हमारा ये फंडा होता है समझाने का, जो टेक्निक होती है समझाने की, ये अगर एक बार आपके मस्तिष्क में चली गई ना दोस्तों, फिर आप इसको डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ डाउनलोड करके उसको आसानी से नोट डाउन कर सकते हो। आराम से नोट डाउन कीजिए ना, आपको किसी ने नहीं रोका है, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, आराम से नोट डाउन कर सकते हो, है ना। और जो स्टूडेंट, हालांकि देखिए जब जब हमको याद आता तो हम साइड में हो ही जाते हैं बेसिकली, लेकिन मैं मेरा कहना यही होगा कि आप लिखते वक्त जो है थोड़ा सा सुनने पर ज़्यादा फोकस करें, लिखना नोट डाउन करना ये बाद में भी हो सकता है आपका, या लेक्चर के आ, समाप्त खत्म होने के तुरंत बाद आप जो है नोट्स डाउनलोड करके तुरंत कर सकते हैं। भाई लेक्चर के साथ आपको पीडीएफ तो मिल ही रहा है ना। चलिए अब हम दोस्तों बात करेंगे मेन शिक्षा योजना की कि प्लेटो की शिक्षा योजना किस प्रकार की थी। तो मैं यहाँ थोड़ा सा आपका मस्तिष्क में एक फ्रेमवर्क तैयार कर देता हूँ। प्लेटो की जो शिक्षा व्यवस्था थी, देखिए आपने को ये तो मालूम ही होगा कि हमारे देश में संविधान बना, तो वो संविधान जो है कई देशों से कई देशों से लिया गया है, है ना। डायरेक्टली आपने यही सुना होगा कई देशों से हमने अपने संविधान की कुछ चीज ली है और तब जाके हमारा संविधान डेवलप हुआ है। दोस्तों ऐसा नहीं होता है, कहीं से हमने कुछ कंसेप्ट को उठाया और उस कंसेप्ट को हमारी आवश्यकता के अनुसार उसमें चेंजेस करा, तब तो हमने उस कंसेप्ट को अपने संविधान में स्थान दिया। क्लियर है? संविधान को स्थान दिया। एक मिनट दोस्तों, कैमरा चेक करना पड़ेगा, शायद कुछ प्रॉब्लम आ रही है। यस, कैमरा हैंग हो गया, इट्स ओके. कैमरे को हटाना पड़ेगा दोस्तों। चलिए लेक्चर अपन इससे ही कंप्लीट कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। हाँ तो सुनिए, इसी प्रकार से प्लेटो, इसी प्रकार से दोस्तों प्लेटो ने भी प्लेटो ने भी कुछ अपनी जो शिक्षा व्यवस्था थी ये अपने आप से डेवलप डेवलप ना करते हुए कहीं और से लेकर उसमें कुछ चेंजेस करने के साथ ही साथ में जो है उसे डेवलप किया अपनी आवश्यकता के अनुसार, ठीक है ना। तो प्लेटो ने प्लेटो ने दोस्तों उनके समय में दो शासन व्यवस्थाएं उस समय रन थी, चल रही थी। स्पार्टा, आपने नाम सुना होगा दोस्तों, 300 मूवी देखी होगी हॉलीवुड में, जिसने भी देखी हो कमेंट में बताइएगा मुझे। स्पार्टा, ठीक है, एक स्पार्टा प्रशासन था और एक एंथस एंथस प्रशासन था। तो ये जो शासन व्यवस्थाएं थी दोस्तों, तो इन दोनों शासन व्यवस्थाओं से प्लेटो काफी प्रभावित थे और इन दोनों को मिक्स करके इन दोनों को मिक्स करके स्पार्टा से स्पार्टा से इन्होंने सैनिक सैनिक व्यवस्था को लिया, स्पार्टा से सैनिक व्यवस्था को लिया और वहीं एंथेस से लिया यहाँ पर दोस्तों शिक्षा पर शासन का प्रभाव, शासन का कहें कि कंट्रोल, एक तरह से कंट्रोल उन्होंने कंट्रोल शिक्षा पर कंट्रोल जो लिया है वो कहां से लिया है दोस्तों, एंथेस प्रशासन से लिया है, ठीक है। तो ये कहने का अर्थ यह है कि स्पार्टा और एंथस दोनों के जो विशेष गुण थे उन दोनों गुणों को मिला करके मिला करके इन्होंने एक नई व्यवस्था को जन्म दिया, अपनी एक नई शिक्षा व्यवस्था को जो है ये उस समय लेकर आए, शिक्षा व्यवस्था को लेकर आए। क्लियर है। तो यहां पर देखिए स्पार्टा से अनिवार्य सैनिक शिक्षा ली इन्होंने और एंथेस से राज्य के द्वारा शिक्षा पर नियंत्रण। क्लियर है। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था है इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसा कि होना भी चाहिए था। इसको एक वैज्ञानिक तरीका बताया गया है। पहला प्रारंभिक शिक्षा और दूसरा है आपका उच्च शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा और उच्च शिक्षा। अब आइए जरा अंदर, अब हम दोनों को पहले प्रारंभिक और फिर उसके बाद में उच्च शिक्षा, दोनों स्तरों को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। बहुत इजी है, कुछ भी रटने की आवश्यकता नहीं है, आसानी से ये आपको याद हो जाएंगे। प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत अब सुनिए ध्यान से, जो दोस्तों प्रारंभिक शिक्षा थी प्लेटो की, वो प्रारंभिक शिक्षा छह वर्ष से स्टार्ट होकर के बीस वर्ष तक चलती थी। कहां से? बस ये टाइम ड्यूरेशन अगर आपने याद रख लिया तो आपका काम हो जाएगा।
प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था छह वर्ष से प्रारंभ होकर छह वर्ष से प्रारंभ होकर के बीस वर्ष तक चलती थी। ठीक है, अब प्लेटो ने अपनी शिक्षा व्यवस्था में शरीर और मस्तिष्क इन दो पर सबसे ज्यादा फोकस किया है। उनका कहना है कि जो प्रारंभिक स्टेज है या कहें कि जो प्रारंभिक शिक्षा है, जो ये प्रारंभिक शिक्षा है, इस प्रारंभिक शिक्षा में जो बालक एडमिशन लेते हैं, जो आते हैं, उनका शरीर और मस्तिष्क दोनों स्वस्थ होना का कंपलसरी है और इन दोनों के विकास के लिए ही इस प्रारंभिक स्टेज को लाया गया है। इस प्रारंभिक स्टेज में स्वस्थ शरीर और स्वस्थ मस्तिष्क के लिए, अब देखिए स्वस्थ शरीर के लिए उन्होंने व्यायाम बताया है कि व्यायाम आवश्यक है और स्वस्थ मस्तिष्क के लिए उन्होंने संगीत पर बल दिया है। क्लियर है? तो इसमें शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम और मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए संगीत पर प्लेटो ने बल दिया है। प्लेटो ने बालक की आयु और बालक की क्षमता के अनुसार अपनी शिक्षा व्यवस्था को बनाया है, किंतु प्लेटो जो है साहित्य और कला पर प्रतिबंध लगाते हैं। उस साहित्य और कला पर, किस साहित्य और कला पर? जो बालकों के चरित्र पर बुरा प्रभाव डालते हैं। इस काल के, अब यहां पर देखिए, अभी हमने बात की छह से छह से लेकर छह से लेकर बीस वर्षों का ये शासनकाल होता है, माफ करना, ये एक अध्ययन काल होता है। तो इस अध्ययन काल में लास्ट के आखिरी के दो वर्ष, आखिरी के दो वर्ष मतलब ये कि अठारह से अठारह से लेकर बीस वर्ष का जो ये दो साल का जो कार्यकाल होता है, दो का समय का काल जो होता है, इन दो वर्षों में यहाँ पर आपको अब सैनिक शिक्षा दी जाएगी, सैनिक शिक्षा दी जाएगी। अब ये सैनिक शिक्षा देने का का उद्देश्य क्या था कि इस सैनिक शिक्षा से अब क्या हो, देखिए प्रत्येक नागरिक यहाँ पर एजुकेशन लेगा, शिक्षित होगा, तो प्रत्येक नागरिक में ये सभी गुण डेवलप होंगे। इसके साथ ही साथ में इसके साथ साथ में प्रारंभिक शिक्षा के अंतिम दो वर्षों में सैनिक शिक्षा दी जाएगी, जिससे कि प्रत्येक नागरिक में साहस, साहस, आत्मनियंत्रण, आत्मनियंत्रण और अनुशासन, इनका पूर्ण विकास हो सके और राज्य को भी एक युवा युवा सैनिक प्राप्त हो सके। क्लियर है? इसके बाद में बात करें हम कि उच्च शिक्षा, तो दोस्तों उच्च शिक्षा कहां से प्रारंभ होगी? उच्च शिक्षा अब 20 वर्ष से प्रारंभ होकर के 50 वर्ष तक चलने वाली है। 20 वर्ष से प्रारंभ होकर 20 वर्ष से प्रारंभ होगी उच्च शिक्षा और ये चलेगी कब तक? 50 वर्ष तक, 50 वर्ष तक। ठीक है, लेकिन ये इसके स्टेज अब अलग-अलग है, अलग-अलग स्तरों में ये शिक्षा प्रदान की जाएगी। इसमें इसमें देखिए कि जो 20 वर्ष तक शिक्षा चली थी आपकी प्रारंभिक शिक्षा, इससे अब युवक सैनिक तैयार हो चुके हैं।
अब ये जो उच्च शिक्षा का जो कंसेप्ट लाया गया है ये दार्शनिकों की तैयारी के लिए लाया गया है। किसके लिए? दार्शनिक अर्थात शासकों की तैयारी के लिए कि शासकों को किस प्रकार से शिक्षित किया जाए। ठीक है, तो 20 से लेकर 30 वर्ष तक चलने चलेगी ये शिक्षा। आप देखिए इसमें 20 से 50 वर्ष तक का एक समय है इसमें, तो 20 से 30 वर्ष, 20 से 30 वर्ष जो शिक्षा चलेगी वो चलेगी दोस्तों विशेषकर दार्शनिकों के लिए अर्थात शासकों के लिए, जिसमें आपको पूरी तरह से गणित का अध्ययन करवाया जाएगा 20 से 30 वर्ष तक, अर्थात कि 10 वर्ष, अर्थात 10 वर्ष तक, 10 वर्ष अब आपको जो है इसमें गणित का अध्ययन करवाया जाएगा। प्लेटो का मानना है कि गणित गणित जो है तर्क बुद्धि का विकास करता है। किसका? तर्क बुद्धि का विकास करता है, जिसमें गणित में क्या है कि ज्यामिति, तर्कशास्त्र आदि विषय सम्मिलित होते हैं, इसलिए गणित का ज्ञान होना एक दार्शनिक के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। बल्कि प्लेटो ने तो अपने जो एकेडमी थी उस एकेडमी के बाहर स्पष्ट शब्दों में लिखवा रखा था कि गणित से अनभिज्ञ व्यक्ति अंदर प्रवेश ना करे, गणित से अनभिज्ञ व्यक्ति अंदर प्रवेश ना करे। ठीक है ना, तो इतने प्रभावित थे ये गणित से, इसलिए इन्होंने दार्शनिकों के लिए गणित की शिक्षा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बताई है। ठीक है, तो इस प्रकार से गणित की शिक्षा कितने वर्ष चलने वाली दोस्तों? 10 वर्ष। ठीक है, अब दार्शनिक जो स्टूडेंट है वो कहां तक पहुंच चुका है? 30 वर्ष की आयु तक आ चुका है, 30 वर्ष की आयु तक आ चुका है। क्लियर है। अब ये 30 वर्ष तक, ये 10 साल की शिक्षा लेने के बाद, गणित की शिक्षा लेने के बाद में अब एक एग्जाम होगा, अब एक एग्जाम होगा, एक परीक्षा होगी, और जो भी छात्र इस परीक्षा में उत्तीर्ण होगा वो 5 साल उसे स्टडी करने का अन्य अलग से एक और मौका मिलेगा, जिसमें जिसमें न्याय, गणित, तर्क और दर्शन इसकी उच्च शिक्षा दी जाएगी। ठीक है, न्याय, गणित, तर्क और दर्शन की उच्च शिक्षा दी जाएगी। अब जो व्यक्ति जो व्यक्ति छह वर्ष से लेकर के छह वर्ष से लेकर के पैंतीस वर्ष तक की शिक्षा प्राप्त कर लेगा, वो अब इस काबिल बन जाएगा कि अब वो स्वयं से खुद खुद से वो शास्त्रों का अध्ययन कर सकता है, उनका उन्हें एनालाइज कर सकता है, मनन कर सकता है और लोक व्यवहार भी डेवलप कर सकता है, लोक व्यवहार भी डेवलप कर सकता है। तो अब इस 35 वर्ष के बाद में अब 15 वर्ष, 15 वर्ष प्लेटो के अनुसार 15 वर्ष उसको और अध्ययन करना होगा, और इसमें अध्ययन करना होगा उसे शास्त्रों का, उन शास्त्रों का मनन करना होगा, लोक व्यवहार में उसे पारंगत होना होगा। तो इस प्रकार से 50 वर्ष की आयु तक आते आते वो एक दार्शनिक शासक बनकर तैयार हो जाएगा, दार्शनिक शासक बनके तैयार हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों मेरे ख्याल से आप समझ आ चुका होगा आपको। जो प्रारंभिक शिक्षा थी हमारी, जो प्रारंभिक शिक्षा थी, प्रारंभिक शिक्षा हमारी 6 वर्ष से लेकर 20 वर्ष तक चलती है। उसके बाद जो एडवांस एजुकेशन होता है, उच्च शिक्षा होती है, उच्च शिक्षा 20 वर्ष से लेकर के 50 वर्ष तक चलती है। अर्थात कि प्लेटो के अनुसार व्यक्ति को जन्म से लेकर 50 वर्ष तक सिर्फ अध्ययन करते रहना चाहिए। क्लियर है? चलिए।
यहाँ पर कोई नौकरी वोकरी की बात नहीं हुई है ना, याद रखिएगा। चलिए इसके बाद में हम कुछ कुछ विशेषताओं की बात कर लेते हैं। विशेषताओं के अंतर्गत विशेषताओं के अंतर्गत प्लेटो के अनुसार प्लेटो के अनुसार या प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था में शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण होना चाहिए या राज्य पर नियंत्रण माना गया है, ये पहली विशेषता है। दूसरी विशेषता है कि प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था में शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक और आत्मिक विकास पर बल दिया गया है। प्लेटो की शिक्षा न्याय की प्राप्ति के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। दूसरी बात करें वैज्ञानिक आधार की, तो प्लेटो ने अपनी शिक्षा व्यवस्था में वैज्ञानिक आधार को अपनाया है, जिसके माध्यम से उन्होंने अपनी शिक्षा व्यवस्था को प्रारंभिक और उच्च शिक्षा में विभाजित किया है। स्त्री पुरुष दोनों के लिए एक ही शिक्षा व्यवस्था का समर्थन किया है इन्होंने, मतलब स्त्री और पुरुष दोनों के लिए अलग अलग से शिक्षा व्यवस्था की व्यवस्था नहीं की है, शिक्षा की व्यवस्था नहीं की है, बल्कि दोनों के लिए एक समान शिक्षा व्यवस्था होगी। और इस प्रकार से स्त्रियों को साथ लेने के कारण ही ये पाश्चात्य जगत में, वो उस समय में पाश्चात्य जगत में ऐसे पहले दार्शनिक रहे हैं, ऐसे पहले राजनीतिज्ञ रहे हैं जिन्होंने स्त्री शिक्षा का समर्थन किया। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट कुछ विशेषताएं और है दोस्तों, नौ पॉइंट हम इसको डिस्कस करेंगे। प्लेटो ने धर्म और नैतिकता को उचित स्थान प्रदान किया है। धर्म और नैतिकता को उचित स्थान प्रदान किया है। धर्म और नैतिकता को अपनी शिक्षा व्यवस्था में उचित स्थान दिया है। वहीं शिक्षा को ज्ञान प्राप्ति और दार्शनिक शासन की उत्पत्ति का मुख्य साधन बताया है। शिक्षा का उद्देश्य ज्ञान की प्राप्ति है और मनुष्य जीवन पर्यंत ज्ञान प्राप्त कर सकता है। क्लियर है? और जीवन पर्यंत करना ही पड़ रहा ना, पचास वर्ष तक उसे ज्ञान प्राप्त करना है तो पूरा जीवन निकल जाएगा उसमें इसमें। प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था प्रारंभ से ही मनुष्य के सर्वांगीण विकास पर बल देती है। अब बच्चा पैदा होगा तब से लेकर के पचास वर्ष तक अगर पढ़ता ही रहेगा तो कितना ज्ञानी हो जाएगा, आप भी इसका अंदाजा लगा सकते हैं। चलिए अब भाई प्लेटो ने इतनी बड़ी बात तो कह दी, शिक्षा व्यवस्था लाकर रख दी, तो अब आलोचक क्या इनको छोड़ने वाले थे? बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले थे। तो आलोचक को तो मतलब है उनकी आलोचना करने से, ठीक है ना। तो आए कुछ विद्वान उठ करके और उन्होंने प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था को पकड़ा, उसको एनालाइज किया और आलोचना धड़ाधड़ करना चालू कर दिया। आलोचना के अंतर्गत सबसे पहले उन्होंने कहा कि प्लेटो की जो शिक्षा व्यवस्था है उस व्यवस्था में जो उत्पादक वर्ग है उसको छोड़ दिया, उसकी उपेक्षा कर दी। किसकी? उत्पादक वर्ग की उपेक्षा कर दी, है ना। एक सेकेंड दोस्तों, एक बार फिर से कैमरा ट्राई कर लेते हैं चालू हुआ या नहीं। यार ओके।
बिना कैमरे के पढ़ लेंगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आया दोस्तों, ठीक है। एक्चुअली क्या होता है ना, कैमरे से क्या आई कांटेक्ट बनता रहता है, तो उससे आप लोगों का भी थोड़ा सा इंटरेस्ट बना रहता है, पर ठीक है, वो कभी कभी ऐसी प्रॉब्लम आती है। कैमरा हैंग हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू हो जाएगा वो। अभी इसको ठीक करने जाएंगे तो सेशन को बंद करना पड़ेगा, फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा, तो उसमें क्या है कि फिर से वापस एबीसीडी है ना, आज से एप्पल, सॉरी ए से एप्पल वगैरह ना, तो मजा नहीं आएगा आपको। चलिए आलो कुछ आलोचनाओं पर बात कर लें तो उत्पादक वर्ग की उपेक्षा। प्लेटो के शिक्षा व्यवस्था में उत्पादक वर्ग की उपेक्षा की गई है। जैसे प्लेटो ने अपनी संपूर्ण शिक्षा योजना में समाज के सबसे बड़े जो वर्ग होता है कौन सा होता है, उत्पादक वर्ग, जैसे किसान, मजदूर, लोहार, बढ़ई, तो इन विशेष वर्गों की उपेक्षा की, इनके लिए कोई शिक्षा व्यवस्था की व्यवस्था नहीं की इन्होंने। ठीक, अगला है साहित्य की उपेक्षा। साहित्य की उपेक्षा तो प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था में व्यायाम पर फोकस किया गया है, संगीत पर फोकस किया गया है, तर्कशास्त्र और दर्शन, इन सब पर तो अच्छा फोकस किया गया है, लेकिन जब साहित्य की बात करें तो साहित्य को बहुत ज्यादा, बहुत ही कम महत्व दिया गया है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट है कला एवं साहित्य पर नियंत्रण अनुचित। जी हाँ, ये बिल्कुल सत्य बात, ये भी सही सही है कि कला और साहित्य पर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। जैसा कि प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था में राज्य का पूर्ण नियंत्रण है कला और साहित्य पर। अगर कला और साहित्य पर राज्य का नियंत्रण होगा तो कला और इनका जो है कला और साहित्य का विकास नहीं हो पाएगा, कभी विकास नहीं हो पाएगा। ये बात प्लेटो ने सत्य कहा है, उन्होंने इग्नोर किया, मतलब उसको एक ऐसे साहित्य को जो है उन्होंने ठुकराया है कि जो किसी भी बच्चों पर, बालकों पर, उनके चरित्र पर दुष्प्रभाव डालने वाला जो साहित्य होता है उसको नकारा है उन्होंने, तो वो उनके सही बोलना है। उनका कहना बिल्कुल सही है कि असली साहित्य या फिर चरित्र पर बुरा प्रभाव डालने वाले जो साहित्य होते हैं या कलाएं होती है उन पर प्रतिबंध होना चाहिए, और इस प्रतिबंध को लगाने के कारण ही प्लेटो ने शिक्षा को राज्य के नियंत्रण में डाला है। ये सही भी है, परंतु इसका इसकी क्या गारंटी है कि कोई शासक इस अधिकार का दुष्प्रयोग नहीं करेगा, है ना, दुष्प्रयोग इसका दुष्प्रयोग हो सकता है। इसी कारण से यह कहा गया है कि कला और साहित्य पर नियंत्रण नहीं होना चाहिए था। ठीक है, अगली विशेषता है दोस्तों, अगली विशेषता माफ करना आलोचना है, शिक्षा की अवधि अत्यधिक लंबी। जी हाँ, ये तो अब तक आप पढ़ के खुद ही समझ चुके हैं कि भाई प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था, अगर प्लेटो के स्कूल में एडमिशन लेना है आप लोगों को तो छह वर्ष की आयु में एडमिशन लेना पड़ेगा और पचास वर्ष के बाद आप आ पाओगे वहां से, याद रखिएगा आप लोग, है ना। तो छह वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर पचास वर्ष तक चलती है, जो अत्यधिक लंबी हो चुकी है अवधि, आप सभी समझते हैं। इसके बाद अव्यवहारिक शिक्षा, अव्यवहारिक शिक्षा किस प्रकार से अव्यवहारिक शिक्षा है इनकी? प्लेटो ने अपनी शिक्षा व्यवस्था में कानून, प्रशासन और व्यवहारिक ज्ञान और विज्ञान, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर होते हैं, ठीक है। कानून का अध्ययन जरूरी है, प्रशासन का अध्ययन जरूरी है, प्रशासन का व्यवहारिक ज्ञान जनता के पास होना जरूरी है, विज्ञान का होना जरूरी है, विज्ञान का अध्ययन करना जरूरी है। तो इन सब जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट थे इन सब की उपेक्षा की है प्लेटो ने। शासकों को इन विषयों का व्यवहारिक ज्ञान ना होने से वे सफल शासक नहीं बन पाएंगे। अगर शासकों को इनका ज्ञान नहीं होगा, कानून का ज्ञान नहीं होगा, शासक को प्रशासन का व्यवहारिक ज्ञान नहीं होगा या विज्ञान का ज्ञान नहीं होगा, तो फिर शासक एक सही शासक कैसे बन पाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट एंड लास्ट है शिक्षा में भिन्नता नहीं। तो प्लेटो ने स्त्री पुरुष दोनों के लिए एक समान शिक्षा की व्यवस्था की है, जो कि अनावश्यक है। अनावश्यक मतलब बिना किसी आवश्यकता के एक रूपता डाली डाल रखी है इसमें, जबकि सब जानते हैं कि स्त्री और पुरुष की जो मानसिकता होती है, क्षमता होती है, जो भी कैपेबिलिटी होती है, वो अलग अलग होती है, अलग अलग होती है। इस प्रकार से उनमें एक थोड़ी सी भिन्नता होना जरूरी था। पुरुषों के लिए एक अलग शिक्षा व्यवस्था या स्त्रियों के लिए अलग शिक्षा व्यवस्था, दोस्तों मेरा ये मेरा कहना नहीं है, आलोचकों का मानना है, ठीक है। तो सभी सैनिक और शासकों के लिए एक सा पाठ्यक्रम है, यहाँ पर एक सा पाठ्यक्रम है सैनिक और शासकों के लिए। जो शिक्षा सैनिक ले रहा है वही शिक्षा शासक लेगा, ठीक है। दोनों के लिए एक जैसा पाठ्यक्रम है, अलग अलग नहीं है, बीए बीकॉम बीएससी नहीं है, बल्कि सिर्फ एक ही है, जबकि सैनिक और शासकों के कार्य अलग अलग होते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट में दोस्तों अब हम लास्ट में बात कर लेते हैं निष्कर्ष पर कि जितना हमने प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था को पढ़ा है और प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था की आलोचना भी की है, हमने विशेषताओं को भी देखा है, तो इनमें सही क्या है, हमें किस ओर झुकना है। हमें न तो पूरी तरह से प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था को नकारना है और ना ही हमें उसकी तारीफों का पुल बांधना है, बल्कि हमें इसके बीच का रास्ता अपनाते हुए अपना काम निकालना है, आंसर राइटिंग करनी है, हमें पास होना है दोस्तों, हमें बीए कंप्लीट है ना। तो निष्कर्ष के अंतर्गत अंततः अंततः हम ये कह सकते हैं कि प्लेटो की शिक्षा संबंधी विचारों की उपयोगिता उपयोगिता आलोचनाओं के बाद भी इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि प्लेटो ने शिक्षा को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया है। दोस्तों हमें यही बोलना पड़ेगा, है ना, कि प्लेटो ने जो शिक्षा व्यवस्था दी है उस शिक्षा व्यवस्था की काफी आलोचना हुई है। तो इतनी आलोचना होने के बाद भी हम ये नहीं कह सकते कि उनकी शिक्षा व्यवस्था निरर्थक है, बल्कि प्लेटो ने शिक्षा को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। उनके समय में ऐसे पहले विद्वान ऐसे थे वो। आज भी कोई व्यक्ति प्लेटो के इस कथन को नकार नहीं सकता है कि शिक्षा मानसिक रोगों का मानसिक उपचार है। बिल्कुल सत्य बात है ये।
प्लेटो का कथन था कि मा, शिक्षा मानसिक रोगों का मानसिक उपचार है, तो आज इस बात से कोई व्यक्ति इसे नकार नहीं सकता है। बेंजामिन जोबट ने इसी परिप्रेक्ष्य में अपने शब्दों में प्लेटो के लिए कहा है कि प्लेटो संसार का महानतम जीनियस था और भविष्य के ज्ञान के अंकुर, भविष्य के ज्ञान के अंकुर मतलब आने वाले समय के, आने वाले समय का ज्ञान जो है अन्य दार्शनिकों की अपेक्षा इसमें प्लेटो में ही विद्यमान थे। क्लियर है? तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा ये सेशन आज का हो जाता है कंप्लीट। कोई भी डाउट हो तो मुझे बताइएगा, और इस आज के सेशन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न इस प्रकार से ये रहे हैं आपके सामने, इनको आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। पीडीएफ में रखने के साथ साथ इनको नोट डाउन करके चलिए। जब भी इस प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था की बात हो आपके सामने तो इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढने का प्रयास जरूर करेंगे आप लोग। क्लियर है? चलिए दोस्तों, तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, और अगला सेशन हमारा होने जा रहा है प्लेटो का साम्यवाद। तो प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत, क्लियर है? साम्यवाद पर हम अब चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.